नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग छठा क्लास का संस्कृत, जिसका नाम है सुभाषिका प्रथमो भाग, इसी को आज हम लोग पढ़ेंगे। इसमें भी हम लोग एकादश पाठ मतलब ग्यारहवां पाठ को हम लोग पढ़ेंगे। उस पाठ का नाम है वर्षा गीतिका। उस पाठ का नाम है वर्षा गीतिका, ठीक है। और हम लोग पीछे पढ़ चुके हैं, हम लोग इसके पहले दस पाठ तक हम लोग पढ़ लिए हैं, ठीक है। यदि आपको ये पीछे का अच्छा लगा हो, समझ में आया हो, तो प्लीज़ पहले ही आप लाइक कर दीजिए, इसलिए कि इसका मतलब है कि हम जब भी पढ़ाएंगे तो ठीक ही पढ़ाएंगे और अपने से कोशिश करते हैं कि आपको अच्छा से अच्छा जानकारी दें। इस पाठ का नाम है वर्षा गीतिका, मतलब वर्षा गीत, ठीक है, मतलब वर्षा का ये गीत है। कृष्णो मेघो गगने गर्जति, मतलब काले मेघ आकाश में गरजते हैं। पश्य मतलब देखो, अन्नदा अन्न देने वाली, वसुधा मतलब धरती, हर्षति मतलब खुश होती है। काले मेघा, काले मेघ आकाश में गरजते हैं, देखो अन्न देने वाली वसुधा मतलब धरती, हर्षति मतलब प्रसन्न होती है। हलम गृहीत्वा सस्मितः कृषकः, हल लेकर, गृहीत्वा मतलब लेकर, सस्मिता मतलब मुस्कुराते हुए, कृषका मतलब किसान, स्नेह स्नेह मतलब धीरे धीरे, स्वक्षेत्रे स्व मतलब अपने, क्षेत्रे मतलब क्षेत्रम मतलब खेत, और कर्षति मतलब जोतता है। तो हल लेकर मुस्कुराते हुए किसान धीरे धीरे अपना खेत जोतता है। तो इसका पूरा का मीनिंग हो गया कि काले मेघा आकाश में गरजते हैं, अन्न देने वाली धरती प्रसन्न होती है या खुश होती है, और हल लेकर किसान अपने मुस्कुराते हुए अपने खेत को धीरे धीरे जोतता है। छत्रम नीत्वा, छत्रम मतलब होता है छाता, छत्रम नीत्वा, नीत्वा मतलब लेकर, बालः गच्छति मतलब बालक जाता है, छाता लेकर बालक जाता है। पिपलिका निज भक्षयम रक्षति, पिपलिका का मतलब है चींटी, चींटी निज मतलब अपना, भक्षयम मतलब भोजन की रक्षा करती है, चींटी अपने भोजन की रक्षा करती है। मेघम दृष्ट्वा मम उद्याने, मेघ देखकर मेरे बगीचे में, सहर्षेन तु मयूरः नृत्यति, मेघ देखकर मेरे बगीचे में प्रसन्नतापूर्वक मोर नाचता है। गीता गायती, गीता गाती है, ललिता नाचती है और आरती, गवाक्षेन का मतलब होता है खिड़की, मतलब खिड़की से, तो गीता गाती है, ललिता नृत्यति मतलब ललिता नाचती है, गवाक्षेन आरती च पश्यति, खिड़की और खिड़की से आरती देखती है। वर्षर्तो स्वागते च चटका, वर्षर्तो स्वागते च चटका मतलब वर्षा ऋतु में के स्वागत में, वर्षा ऋतु के स्वागत में, चटका मतलब पक्षी, वर्षा ऋतु के स्वागत में और पक्षी तरुवरस्य शाखायाम कूजती, तरु मतलब पेड़, तो पेड़ के शाखा पर गूंज चहचहाती है, कूजती। इसका मीनिंग हो गया गीता गाती है, ललिता नाचती है, गवाक्षेन आरती च पश्यति और आरती खिड़की से देखती है। वर्षार्तो स्वागते, वर्षा ऋतु के स्वागत में पक्षी पेड़ की शाखाओं पर चहचहाते हैं। ये हम लोग इसका मीनिंग देख लिए और हम यहाँ पे कुछ कुछ वर्ड जो था टफ वो लिखे थे। अब हम लोग देखते हैं इसका क्वेश्चन आंसर। क्वेश्चन नंबर तीन है, निम्नलिखितानां प्रश्नानां उत्तराणि एक पदेन लिखत, मतलब निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक पद में लिखें। तो हम लोग यहाँ पर देखते हैं, पूछता है गगने कह गर्जती, आकाश में कौन गरजता है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे कृष्णो मेघो, इसका उत्तर है कृष्णो मेघो। फिर पूछता है कृषकः कम कर्षति, किसान क्या जोतता है। तो हम लोग इसका एक ही पद में लिखना है, तो स्वक्षेत्रम, इसका आंसर लिख देंगे हम लोग यहाँ पे स्वक्षेत्रम। किम नीत्वा बालः गच्छति, पूछता है कि क्या लेकर बालक जाता है, तो छत्रम। तो हम लोग यहाँ पर सिर्फ इसका आंसर में छत्रम लिख देंगे। ललिता किम करोति, ललिता क्या करती है, तो ललिता नाचती थी, तो लिखेंगे नृत्यति, नृत्यति। गवाक्षेन का पश्यति, खिड़की से क्या देख, देखती है, तो गवा, खिड़की से कौन देखता है, तो आरती, कौन देखती है? आरती देखती है। ठीक है, अब हम लोग इसका अगला देखते हैं। ये कहता है कि मंजुसात क्रियापदानी चित्वा रिक्त स्थानानि पूरयत, माने ये बॉक्स में दिया हुआ है, है ना, वो क्रिया का पद है, उसमें से चुन कर हम लोग को रिक्त स्थानों को भरना है। जैसे हम लोग देखेंगे आरती, आरती गवाक्षेन, ठीक है, यहां बॉक्स में लिखा हुआ है, हम लोग यहां देख लें, गर्जति, रक्षति, कूजति, नृत्यति, गायति, पश्यति। तो आरती गवाक्षेण पश्यति, हम लोग यहां पे लिखेंगे पश्यति। गीता, ठीक है, चटका, ललिता, पिपलिका, मेघ, गगने ना, तो गीता क्या करती है, तो हम लोग यहां पर देखेंगे, हम लोग के पाठ में था गीता गायती, तो यहां भर देंगे हम लोग गायती। चटका क्या करता था, तो पक्षी क्या कर रही थी, तो वो कूजती, तो हम लोग लिखेंगे चटका कूजती, यहां है कूजती। ललिता, तो ललिता नृत्यति, नृत्यति। पिपलिका, तो पिपलिका क्या कर रही थी, तो रक्षति, रक्षा कर रही थी। चींटी क्या कर रही थी, तो रक्षति। इसके बाद मेघ गगने, मेघ गगने, तो वो गर्जति, मेघ गगने गर्जति, ये हम लोग इसको भर दिए। अब हम लोग यहां पर देखेंगे अगला क्वेश्चन को। ये कहता है विलोम पदानी योजयत, यहां कहता है विलोम पदों को मिलाइए। ठीक है, तो कृष्ण, कृष्ण का मतलब होता है काला, और यहां हम लोग देखेंगे इधर वसुधा मतलब धरती, दुखेन मतलब दुख से, श्वेतः मतलब उजला, तो काला कृष्ण को हम लोग मिलाएंगे श्वेतः से। ठीक है, निज मतलब होता है अपना, परह मतलब पराया, तो निजह को पराया से मिला दिए। सहर्षेन मतलब खुशी से, तो दुखेन मतलब दुख से, मतलब ये वाला यहां मिल जाएगा। गग स्नेह स्नेह मतलब धीरे धीरे, इसका उल्टा हो जाएगा शीघ्रम शीघ्रम। और गगनम का उल्टा गगन मतलब आकाश का उल्टा पृथ्वी।
ये हम लोग इसको मिला दिए। आप लोग इसको अपने कॉपी पर आमने सामने लिख दीजिएगा जो विलोम है, जैसे कृष्ण के सामने लिखिएगा श्वेत, निजः के सामने पर, सहर्षेन के सामने दुख, गगनम के सामने वसुधा, स्नेह स्नेह के सामने शीघ्रम शीघ्रम। ठीक है, अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। यहाँ लिखा है वर्तमान कालस्य, मतलब वर्तमान काल के एक वचन पदे पदेभ्य द्विवचन बहुवचन पदानाम निर्माणम कुरुत। एक वचन दिया हुआ है, इसी से हम लोग को द्विवचन और बहुवचन पदों को का निर्माण करना है। तो जैसे हम लोग जाने जानते हैं वर्तमान काल का मतलब होता है जो वर्तमान में जो चल रहा है, जैसे जिसमें ता है, ती है, ते है लगा रहता है, उसको बोलते हैं हम लोग लट लकार। तो संस्कृत में वर्तमान काल के लिए धातु रूप जो होता है वो लट लकार का प्रयोग किया जाता है। धातु रूप लट लकार, लट लकार जहां लगेगा मतलब ती तह अंति सी थ थ आमी आवह आमा, जब ये वर्ड लगेगा लास्ट में, कोई भी धातु के लास्ट में ये जुड़ जाएगा तो वो पद का निर्माण होगा। जैसे हम लोग यहां पर देखेंगे एक वचने द्विवचने बहुवचने, ये लिखा हुआ है खादती, यहाँ पे खाद धातु है, खाद धातु है तो इसमें लगा ती तह अंति, तो खादती खादतः खादंती। यहाँ पे है पश्य, तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे पश्यति पश्यतः और पश्यन्ति। ठीक है, इसके बाद देखेंगे कूजती है तो कूजतः कूजंती। ठीक है, मतलब हम लोग यहां पे जोड़ दिए कूजती कूजतः कूजंती। ये वर्षती तो वर्षतः वर्षंती। ठीक है, इसके बाद हर्षति तो हर्षतः हर्षंती। इसके बाद है कर्षति कर्षतः, तह लगा दिए और कर्षंती। इस तरीका से हम लोग लगभग इसके सारे प्रश्नों का उत्तर हम लोग सॉल्व कर दिए हैं। आप हम लोग इस पाठ को पूरा वर्ड मीनिंग के साथ हम लोग इसको पढ़ लिए हैं। तो हम आशा करते हैं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। तो प्लीज़ एक लाइक कीजिए और दूसरों को शेयर ज़रूर कीजिए जिससे दूसरों को भी फ़ायदा हो। और यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।